Yes, are you ready? Hello नमस्कार दोस्तों, मैं पूजाचार career bnao यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ, हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। तो देखिए, अपने crpf के लिए स्पेशल ट्रेड्समैन के लिए एमसीक्यू सीरीज बैच चल रही है, as a rapid revision batch आपका चल रहा है। तो आपकी देखिए 27 क्लासेज हो चुकी है, पर क्लास में 25 क्वेश्चन यानी 25 क्वेश्चन करवा रही हूँ, विद एक्सप्लेन करवा रही हूँ। अच्छे से क्लास लीजिए, अच्छे से मेहनत कीजिए, आपका सिलेक्शन ही हमारे लिए पहला उपहार होगा। अच्छे से मेहनत करो, सिलेक्शन हो जाएगा, उस दिन मिठाई लेके आपको हमारे पास आना है। तो इतने दिन क्या एकदम तन मन धन लगा के अच्छे से मेहनत करो। तो देखिए, बिना समय खराब किए आपका, बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं क्लास की तरफ। 27 क्लासेज हो चुकी है आपकी पहले। यदि आप पहली बार अपनी क्लास देख रहे हैं तो एक बार पीछे की क्लासेज भी जाके देख लेना, क्योंकि सारी क्लासेज है वो बहुत ही यूज़फुल रहने वाली हैं आपके लिए। आपकी एग्जाम में बिल्कुल देखिए एग्जाम ओरिएंटेड है, बिल्कुल एग्जाम पैटर्न के हिसाब से आपको अच्छे से सिलेबस है आपका, वो देख के पीछे के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देख के फिर आपके लिए रोज क्वेश्चन लेके आते हैं। तो अच्छे से मेहनत कीजिए, अच्छे से क्लास लीजिए और अच्छे से पढ़िए, अच्छे से मस्त रहिए। तो चलिए बढ़ते हैं क्लास की तरफ। पहला आपका क्वेश्चन है, अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद है। अन्वेषण शब्द का शुद्ध संधि विच्छेद पूछा गया है। तो देखिए, सबसे पहले संधि शब्द की बात करें तो संधि शब्द है वो दो शब्दों से मिलके बना हुआ है, सम प्लस धी। सम प्लस धी दो शब्दों से मिलके बना हुआ है। बात करें संधि शब्द में कौन सी संधि है, तो संधि शब्द में आपका मैं का नए होने के कारण, देखिए संधि शब्द की बात करें तो सम प्लस धी। अब देखिए मैं का नए होने के कारण यानी संधि, मैं का क्या हो रहा है यहाँ पे, नए हो रहा है। मैं का नए होने के कारण संधि शब्द में खुद में कौन सी संधि है, व्यंजन संधि है। क्यों? क्योंकि मैं क्या है आपका व्यंजन है। जब दो या दो से अधिक वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न होता है, जो परिवर्तन होता है, उसे ही क्या कहते हैं अपन, संधि कहते हैं। संधि के शाब्दिक अर्थ की बात करें तो मिलाना या जोड़ना होता है। बात करें संधि का विलोम क्या होता है, तो संधि का विलोम होता है विग्रह, ना कि विच्छेद। बात करें संधि के भेद की तो संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अब स्वर संधि कहाँ होगी? जहाँ पे स्वर में परिवर्तन होगा। संधि क्या होती है? परिवर्तन होता है। यदि किसी शब्द में परिवर्तन होगा तो वो क्या होगा? संधि होगी। यदि परिवर्तन नहीं हुआ तो क्या होगा? संयोग होगा, वो संधि नहीं होगी, वो क्या होगा? देखिए, एक तो संधि होती है, एक क्या होता है? संयोग होता है। संयोग वो होता है जहां पे कोई भी परिवर्तन नहीं होता, एक होता है समास। अब देखिए, वर्ण मिलते हैं और जहां पे परिवर्तन होता है वो तो संधि होती है। यदि दो शब्द मिलते हैं और बिना कोई परिवर्तन के मिलते हैं तो वो वो क्या होता है? वो संयोग होता है। बात करें समास की तो समास में दो पद होते हैं, होते तो देखिए उसमें भी संधि में भी दो पद हैं, यानी जब संधि विच्छेद करते हैं तो एक मूल शब्द होता है और एक प्लस से पहले होता है, यानी जब उनका मिलान करेंगे तो वो एक शब्द बनेगा।
बनेगा संयोग में भी एक शब्द, लेकिन संधि में परिवर्तन होगा, संयोग में परिवर्तन नहीं होगा। अब समास क्या होता है? समास में दो पद होते हैं, प्रथम पद और उत्तर पद। दो पदों का मेल होता है, वो क्या होता है? समास होता है। समास के शाब्दिक अर्थ की बात करें तो समास का शाब्दिक अर्थ होता है आपका संक्षिप्त या संक्षिप्तीकरण। समास का क्या अर्थ होता है? दो पद होते हैं, उनको मिलाते हैं और शब्द को छोटा करना यानी संक्षिप्त करना ही समास का क्या होता है? शाब्दिक अर्थ। बात करें देखिए संधि का विलोम क्या होता है? विग्रह होता है। इसी प्रकार से समास का क्या होता है? व्यास होता है। ये भी ध्यान में रखना, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। और उपसर्ग का क्या होता है? परसर्ग होता है, प्रत्यय नहीं होता है। उपसर्ग क्या होते हैं? वे शब्दांश जो किसी शब्द के पूर्व में जुड़ के उसके अर्थ में क्या कर देते हैं? परिवर्तन कर देते हैं। और प्रत्यय क्या होते हैं? सफिक्स होते हैं। उपसर्ग आपके प्रीफिक्स होते हैं, यानी पहले जुड़ते हैं मूल शब्द के, और परिफिक्स आपके, सॉरी सफिक्स है वो आपके बाद में जुड़ते हैं। वे शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में जुड़ के उसके अर्थ में क्या कर देते हैं? परिवर्तन कर देते हैं, उसे क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। तो यहाँ पे क्या बात चल रही थी? अपना क्वेश्चन क्या था? अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद पूछा गया है। अन्वेषण शब्द है, उसका संधि विच्छेद पूछा गया है। पहला आपका ऑप्शन है अन्वेष प्लस नय, दूसरा है अन्वय प्लस क्षण, तीसरा है अनु प्लस वेषण और चार नंबर है अनु प्लस एषण। अब देखिए कोई शब्द है वो यदि यह व और र से टूटता है, स्वर संधि है, उसके कितने पार्ट हैं? सबसे पहले तो संधि के तीन पार्ट हैं, स्वर संधि के आपके पांच पार्ट हैं। तो देखिए स्वर संधि के पांच भेद हैं, उनमें यण संधि भी एक पार्ट है, यण संधि भी एक पार्ट। अब कौन से शब्द में यण संधि होगी? यदि कोई शब्द यह व और र से टूटता है तो बिना सोचे समझे उसमें कौन सी संधि करनी है आपको? यण संधि करनी है। अब अन्वेषण शब्द की बात करें तो अन्वेषण में सबसे पहले शब्द को बोलिए, उसमें मूल शब्द क्या है आपका? एषण। अब देखिए, अब देखिए ये तो सीधा निकल रहा है। यदि आपको मूल शब्द शब्द में से मूल शब्द निकालना आ रहा है तो आधी बार तो आपका सीधा सीधा क्वेश्चन सही हो जाता है बिना कोई ए, समस्या का सामना किए। अब देखिए ये जो तीनों है इनमें मूल शब्द ही गलत है तो ये तो वैसे ही सही हो गया। देखिए एषण, अन्वेषण में एषण क्या है आपका? मूल शब्द है, बचता है वो पहले लिख दीजिए, यानी अनु प्लस एषण यानी उ प्लस ए मिलके क्या बन रहे हैं? वह बन रहा है। क्या बन रहा है? वह बन रहा है, यानी अनु प्लस एषण बराबर अन्वेषण। ऑप्शन नंबर चार है वो आपका बिल्कुल सही है। अगला है धातुष्मा में प्रयुक्त संधि कौन सी है? धातुष्मा शब्द दिया गया है, उसमें संधि पूछी गई है। तो धातुष्मा शब्द है, पहला आपका ऑप्शन है अयादि, दूसरा है गुण, तीसरा है दीर्घ और चार नंबर है यण। अब बात करें देखिए स्वर संधि के उपभेदों की, तो देखिए एक होता है दीर्घ संधि, क्या होता है दीर्घ, एक होता है गुण, एक होता है यण, एक होता है वृद्धि और एक होता है आपका अयादि।
ये क्या है? ये क्या है? स्वर संधि के उपभेद है। क्या है? स्वर संधि के उपभेद। अब दीर्घ संधि कहाँ होगी? जहां पे समान स्वरों का मेल होगा। क्या होगा? समान स्वरों का मेल जहां पर भी होगा वहां क्या होगी आपकी? स्वर संधि होगी। नेक्स्ट आपका गुण संधि। एक मात्रा से टूटने वाले शब्द है वो किसमें जाएंगे? गुण संधि में। बात करें यण संधि की, यदि कोई शब्द है वो य, व और र से टूटता है तो वो किसमें जाएगा आपका? यण संधि में। अब देखिए वृद्धि यानी स्वरों में यदि वृद्धि हो रही है, स्वरों में वृद्धि हो रही है, जैसे कि एग्जाम्पल फॉर आई और औ, यदि इस इनसे कोई शब्द है, वर्ड है, वो टूटता है तो वो किसमें जाएगा? वृद्धि संधि में। अब देखिए नेक्स्ट आपका अयादि संधि। यदि कोई शब्द है अय, आय, अब और आओ, यदि इनसे कोई शब्द टूटता है तो वहां पे आपकी कौन सी संधि होगी? अयादि संधि। देखिए बहुत सिंपल है, संधि का फंडा बहुत सिंपल है, बस अपन है उसको थोड़ा सा लेंथ ही ले जाते हैं। यदि आपको देखो ये पांच चीजें आ रही है ना तो स्वर संधि आपकी कंप्लीट है। यदि आपको ये चारों चीजें यानी ये पांचों चीज आपको पता है, पांचों रूल्स मान लो, रूल तो नहीं है, देखो रूल आपको बिल्कुल नहीं रटने, आपको शब्द देख के आप उसमें संधि बताओगे खुद। सबसे पहले शब्द को देखिए, उसमें मूल शब्द निकालिए, जहां भी जैसा परिवर्तन हो रहा है वही क्या होगा आपका संधि का नाम होगा। तो देखिए दीर्घ संधि यानी समान स्वरों का मेल, गुण संधि यानी एक मात्रा से टूटना, यण संधि यानी यह वह रह से टूटना, वृद्धि संधि यानी स्वरों में वृद्धि हो रही है, और अयादि संधि यानी अय, आय, अव और आव से यदि कोई शब्द टूट रहा है तो वहां अयादि संधि होगी। तो देखिए धातुष्मा शब्द की बात करें, बात करें इसके संधि विच्छेद की, तो संधि विच्छेद होगा धातु प्लस उष्मा। क्या होगा? धातु प्लस उष्मा। अब देखिए उ प्लस उ, उ प्लस उ मिलके क्या बन रहा है? बड़ा उ बन रहा है। दो समान स्वर मिल रहे हैं, संधि की बात करें तो कौन सी होगी? दीर्घ संधि। तो देखिए धातुष्मा शब्द में संधि की बात करें तो कौन सी होगी? दीर्घ संधि। और दीर्घ संधि किसका पार्ट है? स्वर संधि का। तो देखिए ऑप्शन नंबर तीन यानी दीर्घ संधि इसका सही आंसर है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण है? यहाँ पे व्यंजन संधि का उदाहरण पूछा गया है, जहां पर भी व्यंजन में परिवर्तन होगा वही आपका व्यंजन संधि होगा। तो देखिए सदैव शब्द की बात करें, संधि विच्छेद होगा आपका सदा प्लस एव। अब वृद्धि हो रही है स्वरों में, देखिए आ प्लस ए मिलके क्या बन रहा है? आई बन रहा है। यहाँ पे क्या हो रही है? स्वर में वृद्धि हो रही है, तो संधि कौन सी हो जाएगी? वृद्धि संधि। नेक्स्ट आपका मनोरथ यानी मन है प्लस रथ।
मन है प्लस रथ। बात करें संधि की तो विषय का ओ हो रहा है यानी विसर्ग संधि। नेक्स्ट आपका निर्गुण, वही नी है प्लस गुण, नी है प्लस गुण। संधि की बात करें तो वही विसर्ग संधि। अब नेक्स्ट आपका सदाचार, सदाचार का संधि विच्छेद होगा सत प्लस आचार। किसके स्थान पे परिवर्तन हो रहा है? व्यंजन के स्थान पे, क्योंकि तय क्या है आपका? व्यंजन है, तो सत प्लस आचार यानी सदाचार। परिवर्तन किसके स्थान पे हुआ? तय के स्थान पे। तय क्या है आपका? व्यंजन है, तो संधि आपकी व्यंजन संधि। तो देखिए ऑप्शन नंबर चार है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है है द्वापी का सही संधि विच्छेद है। द्वापी शब्द दे रखा है, उसका संधि विच्छेद पूछा गया है। पहला आपका ऑप्शन है द्वय प्लस आओपी, दूसरा है दो प्लस अपी, तीसरा है दो प्लस अयापी और चार नंबर है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए द्वापी शब्द को बोलिए, जब अपन द्वापी शब्द को बोलेंगे तो उसमें मूल शब्द की ध्वनि आएगी। मूल शब्द क्या है द्वापी में? अपी आपका मूल शब्द है, तो अपी इसमें ऑप्शन नंबर दो में दे रखा है, तो द्वो प्लस अपी यानी द्वापी है वो इसका सही संधि विच्छेद है। तो ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही। अगला है ठीकरा फूटना का अर्थ है। ठीकरा फूटना का अर्थ है, पहला आपका ऑप्शन है जोर जोर से हंसना, दूसरा है दुखी होना, तीसरा है किसी के सर झूठा दोष लगाना और चार नंबर है बर्तन फोड़ना। कई बार देखो अपन बोलते हैं ना अपनी लोकल लैंग्वेज उसमें यूज करते हैं, उसके सर ठीकरा फोड़ दिया, यानी किसी के सर झूठा दोष लगाना। ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है। अब देखिए बर्तन फोड़ना हो गया, दुखी होना, जोर जोर से हंसना। बर्तन फोड़ने का तो कोई तुक ही नहीं है, क्योंकि मुहावरे क्या होते हैं? मुहावरे सामान्य अर्थ न देकर क्या देते हैं? विशेष अर्थ देते हैं। तो ठीकरा फूटना यानी बर्तन फूटना नहीं है, ना ही दुखी होना है, ना ही जोर जोर से हंसना है। ठहाके पाड़ना है वो जोर जोर से हंसना होता है। यहाँ पे ठीकरे फूटना मीन्स किसी के सर झूठा दोष लगाना। तो ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही। अगला है गए थे राजा छुड़ाने, गए थे सॉरी रोजा छुड़ाने नमाज गले पड़ी का अर्थ पूछा गया है। गए थे रोजा छुड़ाने नमाज गले पड़ी का अर्थ है। पहला आपका ऑप्शन है मुश्किल में पड़ जाना, दूसरा है कष्ट पहुंचाना, तीसरा है गरीब हो जाना और चार नंबर है उपकार करने के बदले स्वयं को दुख भोगने पड़े। तो देखिए गए थे रोजा छुड़ाने गले पड़ी नमाज, नमाज पड़ी, नमाज गले पड़ी का अर्थ पूछा गया है। तो मुश्किल में पड़ना, कष्ट पहुंचाना, गरीब हो जाना या फिर उपकार करने के बदले स्वयं को दुख भोगना पड़ा। तो गए थे रोजा छुड़ाने नमाज गले पड़ी यानी कि उपकार करने के बदले स्वयं को दुख भोगना पड़ा। ऑप्शन नंबर चार है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है अपनी डफली अपना राग का क्या अर्थ है? अपनी डफली अपना राग का क्या अर्थ है? पहला आपका ऑप्शन है स्वतंत्र होना, दूसरा है अपना दुखड़ा रोना, तीसरा है संगठन का अभाव और चार नंबर है सबका अपने अपने मन के अनुसार चलने देना। अपनी डफली अपना राग, यानी कई कई बार घर में नहीं बोलते हैं क्या सब सबकी अपनी डफली अपना राग चल रहा है, यानी सबका अपना अपना मन के अनुसार, मतलब जो भी कुछ काम कर रहे हैं वो सब क्या कर रहे हैं, अपने अपने मन के अनुसार कर रहे हैं, यानी ऑप्शन नंबर चार है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। तो पहला आपका ऑप्शन है प्रशंसा, दूसरा है प्रशंसा, तीसरा है प्रशंसा और चार नंबर है प्रशंसा। देखिए जो पहला से होता है, दूसरा होता है और तीसरा होता है, इनकी ध्वनियों में डिफरेंस होता है। अपन सेम ही बोलते हैं सभी को। देखिए बोलिए कैसे भी, बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपको ऐसे पता होना चाहिए कि जो ध्वनि आ रही है, जो आपका शब्द है वो कौन सा सह लिखने से शुद्ध हो रहा है। देखिए जैसे इसमें देखें शब्द शुद्धि में तो प्रशंसा शब्द है वो ये है वर्तनी की दृष्टि से, सॉरी ये है आपका बिल्कुल सही है। कैसे लिखा जाता है? प्रशंसा, प्रशंसा, ठीक है। अब देखिए और कुछ वर्डों की बात करें, देखिए जैसे त्योहार और न्यौछावर शब्द बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। ये क्यों पूछे जाते हैं? ओनली फॉर ओनली एक औ की मात्रा के लिए, क्योंकि अपन बचपन से त्योहार है वो ऐसे लिख रहे हैं, त्योहार है वो ऐसे लिख रहे हैं और न्यौछावर भी कैसे लिख रहे हैं, ऐसे लिख रहे हैं। तो ये औ के औ की गलती के कारण बार बार पूछे जा रहे हैं। तो देखिए त्योहार है और न्यौछावर शब्द है, उनमें दोनों में ओ की मात्रा आएगी, न्यौछावर, न्योछावर, किसकी मात्रा आएगी? ओ की मात्रा आएगी, औ की मात्रा नहीं आएगी, ध्यान में रखना है। देखिए त्योहार न्योछावर, एक शब्द आता है आपका नूपुर, बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, इसमें नू बड़ा और पू छोटा आता है। एक मुहूर्त शब्द भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, जो अपन सामान्यतः यूज करते हैं ना वही वर्ड है वो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो उनको तो आपको अच्छे से लिखने आने चाहिए। देखिए जैसे अभ्यारण्य शब्द बार बार पूछा जाता है, क्यों पूछा जाता है? भय के लिए पूछा जाता है। अभ्यारण्य, अभ्यारण्य शब्द भय के लिए पूछा जाता है, क्योंकि भय अपन मोस्टली क्या लिखते हैं, आधा लिखते हैं, आधा नहीं आता है, क्या आता है आपका, पूरा आता है। अगला है स्वादिष्ट गरिष्ठ कनिष्ठ, स्वादिष्ट गरिष्ठ कनिष्ठ और ज्येष्ठ, इनमें क्या आता है, टै नहीं आता है, क्या आता है आपका, ठे आता है। इसके अलावा अभीष्ट और विशिष्ट, ये जो शब्द है इनमें क्या आता है आपका, टै आता है। देखिए एक तो अभीष्ट हो गया, देखिए लिख देती हूँ, अभीष्ट विशिष्ट और मिष्टान, ये ऐसे शब्द हैं ध्यान में रखने हैं, इनमें टै आता है, ठे नहीं आता है, ठीक है। और वो जो गरिष्ठ वो बताए थे उनमें ठे आता है, वो भी ध्यान में रखना, गरिष्ठ स्वादिष्ट स्वादिष्ट, कनिष्ठ और ज्येष्ठ। इनमें ट नहीं आता, इनमें क्या आता है? ठ आता है। तो वर्तनी की दृष्टि से शुद्धि अशुद्धि में बहुत बार, यानी बार बार एग्जाम में रिपीट होने वाले शब्द हैं, तो इनको अच्छे से ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? प्रशंसा, यानी ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका वाचाल शब्द का विलोम क्या होगा? वाचाल शब्द का विलोम क्या होगा? पहला आपका ऑप्शन है मितभाषी, दूसरा है निर्दोषी, तीसरा है वाचाल और चार नंबर है आपका मृदुभाषी। तो वाचाल का विलोम क्या होता है? मूक होता है। क्या होता है? मूक होता है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन दे नहीं रखा। वाचाल का विलोम होता है मूक। वाचाल क्या होता है? बहुत ज्यादा बोलने वाला, और मूक क्या होता है? कम बोलने वाला। देखिए सेम दे दिया है यहाँ पे, वाचाल का विलोम पूछा गया है। वाचाल का विलोम होता है मूक। मृदुभाषी क्या होता है? जो कम बोलता है। क्या होता है? जो कम बोलता है और जो मीठा बोलता है, कम बोलता है और मीठा बोलता है। ठीक है, तो यहाँ पे वाचाल का विलोम हो जाएगा मूक। अगला है, नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से विचित्र शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? विचित्र का पर्यायवाची क्या होगा? पहला आपका ऑप्शन है विरुद्ध, दूसरा है प्रतिकूल, तीसरा है विलक्षण, चार नंबर है आपका विपरीत। आंसर कीजिए फटाफट। निम्नलिखित में से विचित्र शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो देखिए पहला आपका ऑप्शन है विरुद्ध, प्रतिकूल, विलक्षण या फिर विपरीत। अब देखिए विचित्र का विलोम होगा विलक्षण, ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है, सॉरी पर्यायवाची। नेक्स्ट है आपका, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात कीजिए जिसमें कोई त्रुटि है। वाक्य शुद्धि में से क्वेश्चन है, तो देखिए यदि कोई त्रुटि नहीं है तो कोई चुने, जैसे चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें त्रुटि पूछी गई है, कौन से भाग में आपकी त्रुटि है। तो वाक्य क्या है? छात्र ने अपने अध्यापक को अभिनंदन पत्र प्रदान किया, या फिर कोई त्रुटि नहीं है। ऑप्शंस ढूंढिए, या तो दो नंबर है या चार नंबर है, तीन या फिर एक। अब देखिए छात्र ने अपने अध्यापक को अभिनंदन पत्र होता है या फिर निमंत्रण पत्र होता है। छात्र है यदि अपने अध्यापक को मतलब जो है इनवाइट कर रहा है, उसके लिए क्या देंगे अपन? अभिनंदन पत्र देंगे या निमंत्रण पत्र? क्या होता है? तो यानी भाग नंबर तीन में क्या है आपकी अशुद्धि। अब ध्यान में ये रखना, देखिए जो छात्र ने अपने ये पार्ट है वो आपका एक है और ये क्या है दो, यानी इस भाग में यदि अशुद्धि है तो दो नंबर होगा, और यदि इसमें है तो ये क्या होगा तीन नंबर होगा। तो यहाँ पे तीन नंबर भाग में क्या है आपकी अशुद्धि है, तो ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, आदर और निरादर करना, यह अर्थ किस मुहावरे का है? आदर और निरादर करना। पहला आपका ऑप्शन है पान पर नहीं खिलाना, दूसरा है पान फूल सा, तीसरा है पान पत्ते तक सीमित होना और चार नंबर है पान फूल तक रहना। तो देखिए आदर और निरादर करना का अर्थ यानी कौन सी मुहावरे का अर्थ है? पान पर नहीं खिलाना। ऑप्शन नंबर एक है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, देखिए ये जो क्वेश्चन मैं लेके आ रही हूँ मुहावरे का है और जो पर्यायवाची के हैं, ये शब्द बार बार आपके एग्जाम में रिपीट हुए हैं। कोई सी भी आपकी एग्जाम है, जैसे सी I S F की होगी, crpf की होगी या फिर ssc gd की, बार बार एग्जाम में ये है वर्ड है, ये बार बार पूछे जा रहे हैं, तभी हम लोग उठा के लेके आए हैं। कई बार क्या होता है सीधे के सीधे क्वेश्चन आ जाते हैं या फिर थोड़े बहुत घुमा फिरा के वहां से ही पूछ लिए जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चन आपको अच्छे से तैयार कर लेने हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या आपका, जो सब काम अपने भरोसे करता हो, जो सब काम अपने भरोसे करता हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए। पहला आपका ऑप्शन है स्वतंत्र, दूसरा है स्वावलंबी, तीसरा है पराधीन और चार नंबर है परावलंबी। तो देखिए जो सब काम अपने भरोसे करता हो मीन्स स्वावलंबी, क्या होता है? स्वावलंबी। ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही है। इसके अलावा देखिए वाक्यांश के लिए एक शब्दों की बात करें तो मैं बार बार बता रही हूँ, देखिए जैसे मुमूर्षा हो गया, मुमूर्षु हो गया, चिकित्सा हो गया, चिकित्सु हो गया, मुमुक्षा हो गया, मुमुक्षु हो गया, और कई ऐसे हैं देखिए जैसे वडवानल हो गया, दावानल हो गया, वेश्वानल हो गया। ये शब्द हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, जैसे अधीते का हो गया, उपते का हो गया, ये बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे अजात शत्रु हो गया जिसका कोई शत्रु न हो, अक्षम्य हो गया जिसे क्षमा नहीं किया जा सके हो, अगम्य हो गया जहाँ पे जाया न जा सके हो। ये ऐसे वर्ड्स हैं जो इजी है लेकिन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और अपन कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये भी ध्यान में रखें। तो देखिए जो सब काम अपने भरोसे करता हो मीन्स स्वावलंबी होना, आत्मनिर्भर होना। तो ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? हमारी वाक्य क्या है? हमारी शिक्षा प्रणाली में कई दोष हैं। हमारी शिक्षा प्रणाली में कई दोष है। तो देखिए पहला आपका ऑप्शन है हमारी, दूसरा है दोष है, तीसरा है शिक्षा प्रणाली और चार नंबर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए प्रणाली शब्द सबसे पहले तो ये देखो, देखिए सबसे पहले अगर वाक्य शुद्ध करना है तो सबसे पहले जो वर्ड दे रखे हैं वो शुद्ध लिखे हुए हैं क्या वो देखना है। तो देखिए हमारी शिक्षा प्रणाली नहीं होता है, क्या होता है? प्रणाली होता है। क्या होता है? प्रणाली होता है। तो किस भाग में शुद्धि है? ऑप्शन नंबर तीन, शिक्षा प्रणाली नहीं होता, क्या होता है? शिक्षा प्रणाली होता है। तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका, इनमें से किस वाक्य में पर्याय विशेषण का प्रयोग हुआ है? पहला आपका वाक्य है सविता आलसी युवती है। नेक्स्ट है आपका अजय तेज दौड़ता है। अगला है वह अच्छा आदमी था। और लास्ट आपका वहां बहुत बुरी गंध थी। तो देखिए सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि विशेष से क्या होता है। संज्ञा और सर्वनाम जो शब्द होते हैं जिनकी विशेषता बताएंगे अपन, जो शब्द यानी जिसकी विशेषता बताएंगे वो क्या होगा? विशेष होगा। और जो वर्ड है वो विशेषता बता रहे हैं, यानी संज्ञा सर्वनाम की विशेषता। देखिए एक तो होता है विशेष से, एक होता है विशेष्य, एक क्या होता है विशेषण, क्या होता है विशेषण, और एक होता है पर विशेषण। क्या होता है? पर विशेषण। विशेष्य क्या होता है? जिसकी विशेषता अपन बता रहे हैं वो क्या होता है? विशेष्य होता है। और जो है यानी विशेष्य की विशेषता बताने वाले जो शब्द होते हैं वो क्या होते हैं? विशेषण होते हैं। और अगला क्या होता है? जो विशेषण की भी विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं? पर विशेषण कहते हैं। तो ऐसे ध्यान रखना है। देखिए सबसे पहले संज्ञा या सर्वनाम है, उन्हें क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम को क्या कहते हैं? विशेष्य। अब संज्ञा या सर्वनाम की यदि विशेषता बता रहे हैं तो वो क्या होंगे? विशेषण होंगे। और जो विशेषण की भी विशेषता बताएगा वो क्या होगा? पर विशेषण होगा। तो यहाँ पे देखिए पहला जो है, जैसे सविता आलसी युवती है, आलसी क्या है यहाँ पे? सविता की क्या बता रहा है? विशेषता बता रहा है, तो क्या है? विशेषण है। अजय तेज दौड़ता है, तेज क्या है यहाँ पे? विशेषण है। नेक्स्ट आपका वह अच्छा आदमी है, यानी आदमी की विशेषता बता रहा है, अच्छा, अच्छा क्या है आपका? विशेषण हो गया। लास्ट है आपका वहां बहुत बुरी गंध थी। अब देखिए गंध कैसी थी? बुरी थी। बुरा क्या है? विशेषण है। क्या है? विशेषण। और बहुत क्या है यहाँ पे, यानी जो विशेषण की भी विशेषता बता रहा है बहुत, तो ये क्या है आपका? पर विशेषण। ऑप्शन नंबर चार है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका जया ईमानदार लड़की है, इस वाक्य में विशेष्य शब्द क्या है? विशेष्य शब्द क्या है? तो ईमानदार क्या है? सबसे पहले तो ईमानदार क्या है? विशेषण है। क्या है ईमानदार? ईमानदार जो शब्द है वो आपका विशेषण है और किसकी विशेषता बता रहा है? लड़की की। किसकी? लड़की की। तो लड़की क्या है यहाँ पे? विशेष्य। विशेषण किसकी विशेषता बताता है? विशेष्य की। और पराविशेषण किसकी बताता है? विशेषण की। तो देखिए यहाँ पे लड़की है वो आपका क्या है? विशेष्य। तो देखिए पहला आपका ऑप्शन है ईमानदार लड़की, जया और इनमें से कोई नहीं। तो देखिए ईमानदार आपका विशेषण हो गया, लड़की क्या है यहाँ पे? विशेष्य है, क्योंकि लड़की की विशेषता क्या बता रहा है? ईमानदार बता रहा है। ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका निम्न में से विशेषण क्या है? निम्न में से विशेषण शब्द पूछा गया। पहला आपका ऑप्शन है भागना, भगोड़ा, भागा और भाग, भगा। तो भगोड़ा क्या है आपका? विशेषण है। ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में से किस विकल्प में वाक्यांश और उससे संबंधित शब्द है वो अशुद्ध दिया हुआ यानी सही नहीं दिया गया है। तो पहला आपका ऑप्शन है जिसका जन्म पहले हुआ हो उसे क्या कहते हैं? अग्रज कहते हैं, बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट आपका जिसका जन्म पीछे हुआ हो उसे क्या बोलते हैं? अनुज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनुज। ऐसे ही देखिए यदि बहन है तो क्या होगा? अग्रजा। और अगर बड़ी है यानी बाद में हुआ है तो अनुजा।
बड़ी बहन को अग्रजा और छोटी को अनुजा, उसी प्रकार से बड़े भाई को अग्रज और बड़े हैं छोटी बहन, छोटे भाई को अनुज। तो नेक्स्ट आपका ये दोनों बिल्कुल सही है। अगला, जो पहले दे दिया गया, जो पहले दे दिया जाए उसे क्या कहते हैं? अग्रणी? नहीं। नेक्स्ट आपका, जिसका अनुभव किया जा चुका हो उसे क्या कहते हैं? अनुभूत। बिल्कुल सही है। देखिए जो पहले दे दिया गया वो क्या कहते हैं? अग्रिम कहते हैं उसको, अग्रणी नहीं कहते उसे क्या कहते हैं? अग्रिम। तो ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द चुनिए। पुल्लिंग शब्द चुनना है तो पहला आपका ऑप्शन है कमर, कान, पलक और जीभ। अब देखिए जीभ हो गया, पलक हो गया, कमर, ये क्या है तीनों? ये क्या है आपके स्त्रीलिंग शब्द है। क्या है? स्त्रीलिंग शब्द। तो कान क्या है आपका? पुल्लिंग शब्द है। तो ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से ढुलमुल शब्द का विलोम बताइए। ढुलमुल का विलोम शब्द बताना है। पहला आपका ऑप्शन है त्याज्य, दूसरा है गृहीत, तीसरा है चंचल और चार नंबर है दृढ़। अब देखिए त्याज्य का क्या होता है? ग्राह्य, ग्राह्य होता है, ठीक है। आ, क्या पूछा गया है? ढुलमुल का विलोम पूछा तो ढुलमुल का विलोम होता है दृढ़। ऑप्शन नंबर चार है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, जो क्षीण न हो वाक्यांश के लिए उचित शब्द बताइए। जो क्षीण न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है। पहला आपका ऑप्शन है अखंडित, दूसरा है अक्षय, तीसरा है अखंडनीय, चार नंबर है टूट। देखिए जो क्षीण न हो सके उसे क्या कहते हैं? अक्षय कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर दो है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से किस वाक्य में लिंग संबंधी अशुद्धि दी गई है? वो लिंग संबंधी अशुद्धि पूछी गई है। पहला आपका ऑप्शन है मेरे मित्र की पत्नी विदुषी है। अगला है गंगा पतित की पावनी नदी है। नेक्स्ट है आपका रामायण हमारी भक्ति ग्रंथ है और लास्ट है आपका वह अपनी धुन में जा रहा है। तो देखिए जो विद्वान होते हैं वो पुल्लिंग में विद्वान होता है और स्त्रीलिंग क्या होता है इसका? विदुषी होता है। बिल्कुल सही बात है, ठीक है। नेक्स्ट आपका गंगा पतित की पावनी नदी है, वो ये भी बिल्कुल शुद्ध वाक्य है। तो देखिए रामायण हमारा भक्ति ग्रंथ है, रामायण क्या है? पुल्लिंग है, तो हमारी नहीं होगा, क्या होगा? रामायण हमारा भक्ति ग्रंथ है, क्या है? तो इसमें क्या आपकी अशुद्धि है, तो ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, जिसकी पत्नी मर गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द बताइए। जिसकी पत्नी मर गई हो वाक्यांश के लिए एक शब्द बताना है। पहला आपका ऑप्शन है विदुर, दूसरा है विधवा, तीसरा है विधुर और चार नंबर है विधाता। देखिए एक होता है विधवा, क्या होता है? विधवा। एक क्या होता है? विधुर, विधुर। तो देखिए जिसकी पत्नी मर गई हो उसे क्या कहते हैं? विधुर कहते हैं। और जिसका पति मर गया उसे क्या कहते हैं? विधवा कहते हैं। ध्यान में रखना। एक होता है देखिए नवोडा, नवोडा। नवोडा क्या होता है? जिसकी अभी अभी क्या हुई हो, नई नई शादी हुई हो, यानी नवविवाहित जो युवती होती है उसे क्या कहते हैं? नवोडा कहते हैं। एक होता है अध्युडा। क्या होता है? अध्युडा। ये शब्द वो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अध्युडा क्या होता है? जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली हो उसे क्या कहते हैं? अध्युडा कहते हैं। तो नवोडा नवविवाहित जो स्त्री होती है उसे तो नवोडा कहते हैं, और जिसके पति ने दूसरी शादी कर ली हो उसे क्या कहते हैं? अधूडा कहते हैं। और विधवा किसे कहते हैं? जिसका पति मर गया उसे विधवा, और जिसकी पत्नी मर गई उसे क्या कहते हैं? विधुर कहते हैं। तो यहाँ पे क्या पूछा? पत्नी मर गई हो यानी विधुर। ऑप्शन नंबर तीन है वो आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्य में एक शुद्ध और तीन अशुद्ध वाक्य हैं, तो शुद्ध वाक्य का चयन करना है। पहला आपका ऑप्शन है वह सब लोग भले हैं। नेक्स्ट है भीड़ में चार जयपुर के व्यक्ति थे। और तीसरा आपका मनुष्य ईश्वर की उत्कृष्टतम कृति है। और चार नंबर है आपका वह सारे गुप्त रहस्य प्रकट कर देगा। अब देखिए लास्ट वाले ऑप्शन की बात करें, वह सारे गुप्त रहस्य। अब देखिए रहस्य क्या होते हैं? गुप्त ही होते हैं ना। रहस्य क्या होता है? जो किसी को पता नहीं होता है, जो गुप्त होते हैं वो क्या होते हैं? रहस्य होते हैं। अब देखिए बार बार एक ही वर्ड की यानी पुनरुक्ति होने के कारण ये क्या है वाक्य आपका अशुद्ध है, क्योंकि रहस्य खुद क्या होते हैं आपके गुप्त होते हैं। तो आप वह यानी वह सारे गुप्त रहस्य प्रकट कर देगा, इसके बजाय वाक्य शुद्ध क्या होगा? वह सारे रहस्य प्रकट कर देगा, क्योंकि रहस्य क्या होते हैं? गुप्त होते हैं। अब देखिए शुद्ध वाक्य पूछा गया तो मनुष्य ईश्वर की क्या है? उत्कृष्टतम कृति है। भीड़ में चार जयपुर के व्यक्ति थे। चार जयपुर कौन सा होता है? जयपुर तो एक है ना, व्यक्ति चार थे, तो कर्म भंग की संबंधी क्या है इसमें? अशुद्धि है। इसमें आपकी सर्वनाम संबंधी अशुद्धि है। तो यहाँ पे शुद्ध वाक्य कौन सा है? मनुष्य ईश्वर की उत्कृष्टतम क्या है? कृति है। तो आपको मनुष्य जीवन मिला है, उसका आनंद लीजिए, कुछ ऐसा कीजिए कि आपके मरने के बाद भी लोग आपको आपके नाम से जाने। ऐसे नहीं कि आज आपकी मृत्यु हो गई और दस दिन रोए, बारह दिन रोए, उसके बाद भूल गए। कुछ ऐसा करके जाओ यदि आपको मानव योनि मिली है, क्योंकि बहुत वर्षों के बाद है मानव जीवन है वो प्राप्त होता है, तो कुछ ऐसा करके जाओ कि आपके मरने के बाद भी लोग आपको जाने, है ना। अच्छे बनो, भीड़ का हिस्सा नहीं बनना, अच्छे से मेहनत करो, कुछ भी कर रहे हो उसमें मन लगा के करो, अपना सौ परसेंट दो, अपना सौ परसेंट दीजिए, फिर देखना आप, क्योंकि भगवान जो भी करेगा बहुत ही अच्छा करेगा। भगवान मतलब आपके लिए हमेशा अच्छा करेगा, एक बार के लिए आपको बुरा लग सकता है। यदि आपकी कठिन परिस्थितियां हैं, यदि आपकी कठिन परिस्थितियां चल रही है तो आप पेशेंस रखिए, आप में पेशेंस का होना बहुत ज़रूरी होता है। कई लोग ऐसे होते हैं जिनमें पेशेंस नहीं होता, जिसके कारण वो बहुत सारी समस्याओं का एक्स्ट्रा में सामना करते हैं। देखिए समस्याएं तो आना पार्ट ऑफ लाइफ है और अपना समस्याओं से बाहर निकलना क्या है, आर्ट ऑफ लाइफ है। तो समस्याएं कोई बड़ी बात नहीं है, सबके जीवन में आती है। जो भगवान जी हैं वो सबके जीवन में आधी समस्याएं करते हैं, यानी आधा दुख करते हैं और आधा सुख करते हैं, लेकिन अपन दुख को ज़्यादा हाईलाइट कर देते हैं। देखिए जैसे गुरु का उपदेश था कि आपको रेड कलर देखने हैं, एक कमरा दिया, उसमें बोला गया कि आपको रेड कलर की चीज़ें देखनी है, जिस भी मतलब वस्तु पे या फिर किसी भी चीज़ पे आपको रेड कलर दिख रहा है वो वो काउंट करना है। तो जो शिष्य था वो ऐसे स्टार्ट कर दिया उसने कि रेड आपकी शर्ट है, रेड आपका बटन है, रेड आपकी पुस्तक है, ऐसे। अब देखो लास्ट उसने सारा काउंट कर लिया, जो भी रेड चीज़ें थी वो उसने काउंट कर ली। जाके गुरुजी को बोला कि इतनी है चीज़ें यहाँ पे कमरे में रेड है, यानी रेड कलर से संबंधित है। तो गुरुजी ने एक बात बोली उसे, गुरुजी ने बोला उनको कि ये जब तू ये रेड कलर ढूंढ रहा था कमरे में तो तुझे और कोई कलर दिखा? तो उसने बोला नहीं। क्यों? क्योंकि तेरा ध्यान किस पे था? सिर्फ और सिर्फ उस रेड कलर पे था। उसी प्रकार से यदि आप समस्याओं को हाईलाइट करोगे, हर टाइम अपनी समस्याओं का रोना रोते रहोगे कि मेरे तो ये समस्या चल रही है, भगवान जी मेरे साथ कभी अच्छा नहीं करते हैं, तो वो क्या होगा, वो समस्याएं हाईलाइट हो जाएंगी और भगवान जी सोचेगा इसको तो समस्याओं से कुछ ज़्यादा ही प्यार है, तो आपको एक्स्ट्रा में और गिफ्ट करते जाएंगे समस्या। तो समस्याओं को हाईलाइट नहीं करना है, उसका पेशेंस से क्या करना है, समस्याओं से बाहर निकलना है, जो क्या है आपका आर्ट ऑफ लाइफ है। तो देखिए क्वेश्चन क्या था अपना, हाँ, मनुष्य ईश्वर की क्या है, उत्कृष्टतम कृति है, ये वाक्य आपका शुद्ध है। ऑप्शन नंबर तीन है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आपका हौसला शब्द का विलोम है, हौसला का विलोम शब्द पूछा गया है। पहला आपका ऑप्शन है हताशा, दूसरा है उत्साह है, तीसरा है इच्छा और चार नंबर है संकल्प। तो देखिए हौसला शब्द का विलोम क्या होता है, हताशा। इसके अलावा कुछ और विलोम शब्दों की बात करें, जैसे देखिए अज्ञ का विज्ञ होता है, अभिज्ञ का अनभिज्ञ होता है, उन्मुख का आपका विमुख होता है, उत्कृष्ट का आपका निकृष्ट होता है, अंतरंग का आपका बहिरंग होता है, अधितेका का आपका उपतेका होता है। उसी प्रकार से जड़ का आपका चेतन होता है, तेजस्वी का आपका निस्तेज होता है, यथार्थ का आपका आदर्श होता है, स्थूल का आपका सूक्ष्म होता है। ये ध्यान में रखने हैं, सदाचार का आपका कदाचार होता है। तो देखिए पच्चीस क्वेश्चन आपके हो चुके हैं पूरे, मैंने फटाफट आपको पच्चीस क्वेश्चन करवा दिए हैं। अच्छे से मेहनत कीजिए, अच्छे से क्लास लीजिए, आपका सिलेक्शन ही हमारे लिए सबसे पहली गिफ्ट होगी। अच्छे से मेहनत किया करो। तो देखिए आज का लेक्चर हो चुका है आपका पूरा, अट्ठाईस क्लासेज हो चुकी है आपकी। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and keep exploring.